आप जब क्लाइंट के पास जा रहे हो तो आपको ये देखना है कि पीड़ा का कारण क्या है, क्या एनवायरनमेंट है या कुंडली है या प्लैनेट्स है या वो खुद ही है।
अच्छा।
वो खुद ही है मतलब क्या, मतलब घर का वास्तु तो ठीक है, एंट्री एग्जिट डोर ठीक है, किचन ठीक जगह पे है, बाथरूम कहीं ज़्यादा मेजर नेगेटिव में नहीं है, फिर भी प्रॉब्लम है। इसका मतलब वो खुद ही पीड़ा का कारण बना हुआ है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस टाइप का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बड़ी अमेजिंग पर्सनालिटी मौजूद है, यह है mahavastu acharyajaspreet।
योगेंद्र जी नमस्कार, आपको सबसे पहले कि आपने मेरे को यहाँ बुलाया, थैंक यू सो मच.
ये mahavastu क्या है? वास्तु तो मैंने बहुत सुना है, बट mahavastu क्या है?
Sir mahavastu क्या है, हमारे गुरुजी हैं doctor Khushdeep Bansal, he is from Delhi.
Okay.
तो वो एक इंस्टीट्यूट है जहाँ पर आपको ट्रेन किया जाता है कि आप अपना तो वास्तु ठीक करो, बट साथ में आप कैसे दूसरों का वास्तु भी ठीक कर सकते हो।
Okay.
So mahavastu Acharya means I have done all the courses with Mahavastu as a institute, and मेरे जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं इंडिया में और बाहर भी हैं काफ़ी देशों में। सो mahavastu की जो नींव रखी कि ये एक टिपिकल वास्तु की सोच को एक अपग्रेड किया जाए। आज देखो क्या हो गया है, इंसान नोकिया फ़ोन से आईफोन पे आ गया है, बट ये जो इतना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है ना, इसको लेके आज भी लोग बहुत सारी मिथ्स में जीते हैं। उस मिथ को क्लियर करने का जो काम किया है वो mahavastu ने किया है, और उसके इतने अमेजिंग रिजल्ट्स हैं without breaking anything, without doing major changes in your house if not required.
ओके।
कोई एक परसेंट केस में ज़रूरत पड़ती है, वैसे नहीं पड़ती है। तो ये mahavastu है।
सो कब आपका आकर्षण इसकी तरफ बना?
तो योगेंद्र जी, मैं एक्चुअली रियल एस्टेट बैकग्राउंड से हूँ। मैंने रियल एस्टेट का काम किया बॉम्बे में लास्ट बाईस तेईस साल से। बट एक बचपन से क्यूरियोसिटी थी मेरी टूवर्ड्स यू नो पंडित जी को जाके मिलना, हाथ दिखाना, अपनी जन्म कुंडली दिखाना, मैं क्या करूँगा। पिताजी नेवी बैकग्राउंड से थे, बहुत छोटा सा घर था हमारा, तो इतना मतलब पढ़ाई में मेरा मन नहीं लगता था। After twelfth I said boss I don't want to study.
<laughs> Okay,
So dad said जो आपकी इच्छा करो। So I join my real uncle in Bombay, he is also my guru, जिन्होंने मुझे प्रॉपर्टी सिखाया। तो यहाँ आने के बाद और ज़्यादा मेरी क्यूरियोसिटी बढ़ती गई वास्तु और इसको देखे, क्योंकि रियल एस्टेट में मैं देखता था हर आदमी वास्तु वाले को बुला के पहले वास्तु दिखाता है, या तो कोई पंडित जी आ जाते हैं। I also started showing my kundlis.
राइट,
फिर एक ऐसा टाइम आता है लाइफ में जब आप गलती करते हो अपनी लाइफ में। पीक टाइम था लाइफ का रियल एस्टेट में, बारह दो हज़ार ग्यारह बारह, कुछ मिस्टेक्स मेरे से हुई लाइफ में।
तो ये क्यूरियोसिटी आई कि यार इतने वास्तु वालों को दिखाया, इतने पैसे मैंने खर्च किए, इतनी पाठ पूजा, इतने यज्ञ करवाए, तो मेरे साथ ये कैसे हुआ? So I started you know one company called Dubai Dial. It was working in the same manner as Just Dial in India for Dubai.
Okay,
So यहाँ रियल एस्टेट था, पैसे कमाए थे, तो सोचा चलो लेट्स डू समथिंग एल्स।
तो आप मुंबई से दुबई शिफ्ट हो गए।
मैं दुबई शिफ्ट हो गया।
अच्छा,
सो, 2012 में जब मैं वापस आया, इस दुबई गया, सो ऐसा लगता था यार सब कुछ रोज़ी है, पंडित जी ने बोला है कुंडली अच्छी है, घर का वास्तु अच्छा है, सब सही चल रहा है, पैसे भी कमाए हैं, लेट्स स्टार्ट समथिंग बिग, अब कुछ बड़ा करते हैं। वो बड़ा करने के चक्कर में ये हुआ कि जो यहाँ बनाया था वो सब बिक गया।
ओहो,
99 टू 2011 जो भी सक्सेस पाई थी वो सात साल में जो कमाया सब बेचा। वापस कहानी ज़ीरो पे आई, ज़ीरो से स्टार्ट की थी, ऊपर गए, फिर ज़ीरो पे आए, फिर देखा कि यार अब है ना इस स्टडी को मैं करता हूँ खुद, लेट्स सी इसके क्या, इसके मीनिंग्स क्या है, क्योंकि अपने पे जब बीतती है तब आपकी इच्छा थोड़ी अच्छे से निकल के आती है अंदर से।
राइट, सच बात।
तो मैंने काफ़ी कोर्सेज किए, नॉर्मल कोर्सेज किए, बहुत बुक्स पढ़ी, फिर मेरी नज़र गई mahavastu पे, via YouTube, via you know some advertisement. फिर मैंने खुशदीप बंसल जी को फॉलो करना शुरू किया। आज 2015 से अभी 2023 में हम, जो भी मेरी जर्नी वास्तु में रही, 2019-20 से मैंने खुशदीप जी को बहुत ज़्यादा फॉलो किया। Now when you know I I proudly say that I am Mahavastu Acharya because I have seen with very small things, with the right perfect mind जो आपके लिए वास्तु कर सकता है, वो विकसित उन्होंने करवाया मेरे अंदर। एंड उनके द्वारा दिए गए जो रिजल्ट्स हैं वो अमेजिंग है। जो भी उन्होंने हमें पढ़ाया, जो भी हमने ऑब्जर्व किया उस स्टडी से, वो आज हम प्ले करते हैं तो एक अलग ही रिजल्ट आते हैं।
सो, इसके बारे में बहुत मिथ है मार्केट में, राइट? और इनिशियली आपके दिमाग में भी एक स्केप्टिसिज्म था कि ये वास्तु से क्या बेवकूफ़ बनाते हैं क्या। तो आप क्या देखते हैं कि लोगों को आपने क्या मिथ देखे या आपके अंदर शुरुआत में क्या मिथ थे और कैसे उन मिथ को दूर किया जा सकता है? अगर उसका थोड़ा सा अगर आप कुछ लॉजिक एक्सप्लेन कर सकें, how vastu exactly works.
गीता ने भी भगवान ने बोला है अपनी प्रकृति में रहो। आपका अपना एक नेचर है, आपका अपना नेचर है, मेरा मेरा नेचर है, सामने जो बैठे उनका अपना नेचर है। हर आदमी की एक प्रकृति है। गीता में उसको बताया गया है रजस, सतव एंड तमस, जो हमारी बॉडी में हम वात पित्त कफ के हिसाब से भी आयुर्वेदा में बोलते हैं।
अब रजस क्या है? रजस फायर है। सत्व क्या है? ज्ञान है। तमस क्या है? तमस आपको थोड़ा सा एक रिलैक्स मोड पे लेके जाता है। आप कोई भी चीज़ फास्ट ट्रैक पे नहीं करते हो। तामसिक में हमारे यहाँ पर हमने ज़्यादातर ये ऑब्जर्व करते हैं कि लोग बोलते हैं तामसिक है, नॉनवेज खाता है, दारू पीता है, ये तामसिक है। जब इंसान के अंदर वो प्रकृति है तो सेम वे आपके एनवायरनमेंट में भी वो प्रकृति है। आज हम बोलते हैं ना पांच तत्वों से हमारा पूरा जहान बना हुआ है। ये पांच तत्व क्या है? पानी, हवा, अग्नि, अर्थ, आकाश, ठीक है। हमने ये सारे तत्वों को मिला के, बट इसमें तीन जो है ना वो मेन एक्टिव है, वो है जल, वायु एंड अग्नि। रजस, सत्व एंड तमस, वात, पित्त और कफ। आपके एनवायरनमेंट के अंदर ये जो दिशाएं हैं इनके अंदर भी ये तीनों जो है मेजर रोल प्ले कर रहे हैं।
राइट।
सेम वे एक इंसान के अंदर एक प्रकृति उसको लीड करती है। एक इंसान होता है जो बहुत ज्ञानी आदमी है, जो अपनी नॉलेज के बेस पे सारे काम करता है। एक आदमी है जो हमेशा एक्शन लेने में बिलीव रखता है, और एक आदमी है जो बोलता है मैं थोड़ा उसको बोलो थोड़ा खिला पिला दो, थोड़ा बिठाओ शांति से, उसका खाने से उसको सेटिस्फाइड करो, फिर वो अपनी रिसोर्सिंग स्टार्ट करता है। बुरा कोई भी नहीं है, तीनों इक्वल हैं, तीनों के अपने अपने तरीके हैं काम करने के। अब पीड़ा कहाँ से आती है? जब आपकी आपकी प्रकृति से आप विचलित हो जाते हो। वो कैसे होता है? फायर वाले आदमी को अगर मैं नॉर्थ के जोन में सुला दूंगा, जो वाटर का डायरेक्शन है, तो उसकी फायर ठंडी पड़ जाएगी।
अच्छा।
तो क्या नोटिस करोगे आप जब आप घर बदलते हो या आप अपनी जगह से मूव हुए, बाय मिस्टेक आपकी लोकेशन चेंज हो गई, आप साउथ के बेडरूम में सोते थे, साउथ ईस्ट के बेडरूम में सोते थे, आप नॉर्थ के बेडरूम में चले गए, तो आपकी जो क्वालिटीज थी वो खराब हो गई।
ओके।
तब पीड़ा आनी शुरू हुई और वो आप समझ नहीं पाए। आप वाटर वाले आदमी हो, आपकी प्रकृति तमस प्रकृति है, आप कफ प्रकृति के बंदे हो, आपने घर चेंज किया, आप साउथ डायरेक्शन में जाके सो गए।
ओके।
नॉर्थ में थे तो आप बहुत बेनिफिट उठा रहे थे, अब आपने वास्तु के बहुत सारे बुक्स पढ़ लिए कि साउथ वेस्ट में सोना चाहिए, हेड ऑफ द फैमिली को साउथ में सोना चाहिए, आप जाके साउथ में सो गए। तो पानी को गैस के ऊपर रखोगे तो क्या होएगा? बॉयल होगा, तो छोटी छोटी बात पे गुस्सा आएगा, तो वो भी अपनी प्रकृति से बंदा विचलित हो गया। तो इनको कैसे बैलेंस करें, एनवायरनमेंट को हम कैसे बैलेंस करें, आपके घर को कैसे बैलेंस करें, आपको कैसे बैलेंस करें, क्योंकि खाली वास्तु दोष घर में ही नहीं है। गुरुजी ने जब ये वास्तु हमको सिखाया ना mahavastu में, उन्होंने एक चीज़ बहुत बढ़िया सिखाई, ये बोला आप जब क्लाइंट के पास जा रहे हो तो आपको ये देखना है कि पीड़ा का कारण क्या है, क्या एनवायरनमेंट है या कुंडली है या प्लैनेट्स है या वो खुद ही है।
अच्छा।
वो खुद ही है मतलब क्या, मतलब घर का वास्तु तो ठीक है, एंट्री एग्जिट डोर ठीक है, किचन ठीक जगह पे है, बाथरूम कहीं ज़्यादा मेजर नेगेटिव में नहीं है, फिर भी प्रॉब्लम है। इसका मतलब वो खुद ही पीड़ा का कारण बना हुआ है। या तो गलत जोन में सो रहा है अपनी प्रकृति से इम्बैलेंस होके, या हाँ उसमें डीपर स्टडी है एस्ट्रो विद वास्तु, अपनी एस्ट्रोलॉजिकली पोजीशन से थोड़ा हट के गलत जोन में चला गया है।
और इसमें क्या गलती करते हैं जनरली जब खुद की प्रकृति इम्बैलेंस हो रही है? तो एक तो आपने जैसे सोने का एग्जाम्पल दिया।
सो, आपका ऑफिस का कैबिन गलत जोन में चला गया।
ओके।
आपके ऑफिस में अभी मैंने काफ़ी सारी फैक्ट्रीज ट्रीट की है ऐसे, आपके एम्प्लॉयमेंट्स की एक्टिविटी क्या है। अब वो रिसोर्सिंग वाला आदमी है, रिसोर्सिंग का मतलब क्या है, वाटर एक्टिविटी। रिसोर्सिंग वालों को गलत जोन में बिठा दिया। मार्केटिंग वाले क्या है, फायर एक्टिविटी, मार्केटिंग वालों को पानी के जोन में बिठा दिया नॉर्थ में। तो सब कहीं ना कहीं इम्बैलेंस हो जाता है। फिर हम आदमी की प्रकृति भी चेक करते हैं। There is a form in Mahavastu which I give you to fill.
Okay.
उसमें बहुत अच्छे पॉइंटर्स हैं, थर्टी पॉइंटर्स हैं जो आपकी पर्सनल बॉडी और आपके पर्सनल बिहेवियर के पॉइंट्स हैं, which you and your partner knows better about you. You just do tick mark, आपकी प्रकृति निकल के आती है। अकॉर्डिंगली we tell you, अच्छा आप ये वाले रूम में सो जाइए या ये वाले जोन में बैठ जाइए।
ओके, तो मतलब वास्तु सिर्फ एनवायरनमेंट में क्या एडजस्टमेंट है वो ही नहीं है, आपका प्रकृति भी मैटर करती है। ये मैं पहली बार ही कोई बता रहा है ये मुझे।
बहुत मैटर करती है, बहुत मैटर करती है। जब आदमी थक जाते हैं ना तंत्र यंत्र मंत्र लगा के, तब ये चीज़ समझ में आती है राइट बंदे के पास जाके कि यार मेरी प्रकृति गलत थी, मैं गलत जोन में सो रहा था, मुझे यहाँ सोना चाहिए। आज किसी सेलिब्रिटी या किसी पॉलिटिशियन का फायरी का काम है, ठीक है, फायर जोन से रिलेटेड है, क्योंकि वो आपको एक्सपीरियंस प्रोवाइड कराते हैं।
राइट।
आज कोई भी सेलिब्रिटी या कोई भी ये बंदा जिसका साउथ डिस्टर्ब होगा या ईस्ट डिस्टर्ब होगा पॉलिटिशियन का, दे कांट राइज। जिस पॉलिटिशियन का ईस्ट खराब है वो बंदे के पॉलिटिक्स करियर में कुछ ना कुछ इशू आने ही वाला है। और वो भी उनकी लाइफ में गलती से हो जाता है, because they also change lot of properties, उनके ऑफिसेस चेंज होते हैं, घर चेंज होता है, कभी यहाँ से मूव हुए। तो वो जब हम देखते हैं, जब हम उसको रियलाइज़ करते हैं, जाके देखते हैं कि ईस्ट में प्रॉब्लम है ही, टॉयलेट आ गया, किचन आ गया, कलर चेंज हो गया, दीवार के कलर। तो पहले तो मैं आज आपको बताता हूँ कि घर के सेंटर से सोलह जोन है।
अच्छा।
हाँ, वो ट्रायंगल बनते हैं आपके घर के सेंटर से, ब्रह्मस्थान से। सोलह जोन्स के अपने अपने मीनिंग है, जिसमें नॉर्थ से स्टार्ट करता हूँ।
ओके।
नॉर्थ आपके लिए अपॉर्चुनिटी का जोन है। आपकी लाइफ में जो भी अपॉर्चुनिटी आ रही है वो नॉर्थ से आ रही है।
मतलब प्रकृति कुछ भी हो, नॉर्थ इज स्टैंडर्ड,
दिशाओं के गुणधर्म फिक्स है, आपकी प्रकृति फिक्स है।
और फिर ये दोनों का रिलेशन जो है वो प्ले बनेगा।
फिर इन दोनों का रिलेशन प्लस आपके घर में क्या एक्टिविटी और यूटिलिटी है। अब एक्टिविटी यूटिलिटीज क्या है? आपके बाथरूम, आपका किचन, आपके घर की वॉशिंग मशीन, आपके घर का बार, स्टडी टेबल, ये सब क्या है? ये आपकी एक्टिविटी और यूटिलिटीज है। सो दिशा का गुणधर्म फिक्स है, सोलह दिशाएं हैं। North opportunity, north of north east health, आपकी immunity, north east is clarity of mind, east of north east happiness in your family, east is connectivity with everybody in this world, east of south east is churning, आप जो भी लाइफ में सोचते हो वो चर्निंग कहाँ होता है? ईस्ट ऑफ साउथ ईस्ट से होता है। फिर साउथ ईस्ट आपके पैसे का जोन, साउथ ऑफ साउथ ईस्ट आपके कॉन्फिडेंस का जोन।
अच्छा। अच्छा।
जिस बंदे में कॉन्फिडेंस नहीं है या था और वो सडनली खराब हो गया, उसके घर में सेंटर से वो डिग्री पे या तो नीला रंग आ गया होगा, काला रंग आ गया होगा, या पानी की एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ गई होगी। फिर साउथ, साउथ आपका फेम और रिलैक्सेशन, जो आप सोते हो, क्यों बोलते हैं साउथ की तरफ हेड करके सो, बेटर रहेगा। साउथ रिलैक्स करता है आपको।
ओके।
फिर आता है south of south west. South of south west क्या है? ये ड्रेनेज जोन है। 99% पब्लिक mahavastu के आने से पहले बेसिक मिथ पे कि साउथ और वेस्ट के बीच में साउथ वेस्ट होता है, वहां बेड डाल के लोग सो जाते हैं। South of south west drainage zone है। ये कहाँ से मालूम पड़ा? क्योंकि mahavastu में खुशदीप जी ने काफ़ी सारे महलों पे स्टडी किया कि एक राजा अपने घर में क्या क्या एक्टिविटी कहाँ रखता था और वो कैसे उत्पन्न हुई। तो जब सेंटर से हम साउथ साउथ वेस्ट की डिग्री देखते हैं, जो आपके घर के सेंटर से 190 और 210 के बीच में आती है, सारे पैलेसेस में वो टॉयलेट है।
अच्छा।
साउथ वेस्ट उससे अगली डिग्री है
ओके।
20 डिग्री, क्योंकि जब आप 360 डिग्री को 16 से डिवाइड करते हो तो आपको 22 डिग्री का एक पाई मिलता है। तो साउथ और साउथ वेस्ट के बीच में एक डायरेक्शन आती है साउथ साउथ वेस्ट, वो है टॉयलेट की डायरेक्शन। साउथ और साउथ वेस्ट में जो बंदा सो जाता है उसका क्या होता है, बॉडी के मिनरल्स और विटामिन्स तो डिस्पोज ऑफ होते ही होते हैं, बुद्धि भी भ्रष्ट होती है, एडिक्शंस आ जाते हैं लाइफ में।
अच्छा।
अल्कोहल का कंजम्पशन बढ़ जाएगा। पहले हफ्ते में एक बार पीते थे, साउथ और साउथ वेस्ट में एक साल सो के देख लो, रोज पीना स्टार्ट कर दोगे। रिलेशनशिप डिस्पोज ऑफ हो जाएंगे। आप एक अलग ही मतलब लाइफ के उस पर चले जाते हो कि जहां आपको कुछ सही नहीं लगता। फिर आता है साउथ वेस्ट। साउथ वेस्ट क्या है? साउथ वेस्ट आपका रिलेशनशिप जोन है और आपकी स्किल का जोन है।
ओके।
फिर आता है west of south west. West of south west क्या है?
आज उसको महलों में बोलते थे आ, ये लोग जो भी प्रैक्टिस करते थे उस टाइम पे क्या होता था, शस्त्र अभ्यास होता था। पढ़ाई के साथ साथ इनकी पढ़ाई में से ज़्यादा इनका शस्त्रों का अभ्यास था। तो कोई भी अभ्यास आपकी लाइफ में जो हो रहा है वो वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट से हो रहा है।
ओके।
आज आपके घर में वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट जो डायरेक्शन है, tentative if I am not wrong it comes 150 to 170 degree के बीच में, वहां पे पड़ा हुआ सामान आपकी लाइफ में अपने आप आपको उसकी तरफ अट्रैक्ट करने लगता है। तो जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता उनके स्टडी टेबल्स वहां रख दीजिए आप।
अच्छा,
जिन घरों में बच्चों का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा, गेम्स में ज़्यादा जा रहा है, या जब आप उनसे पढ़ाई कराने बिठाते हो तो उनका एंटरटेनमेंट की तरफ मन चला जाता है, तो वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट में या तो उनके खेलने कूदने का सामान होगा या टेलीविज़न होगा। आप वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट में बच्चों की किताबें रख दीजिए, आने वाले नब्बे दिन और 120 दिन में आपको एहसास हो जाएगा कि उसका मन कैसे अपने आप किताबों की तरफ जा रहा है।
दैट्स नाइस.
फिर आता है वेस्ट। वेस्ट क्या है? वेस्ट आपके जीवन में गेन्स की डायरेक्शन है।
अच्छा,
वेस्ट जो डायरेक्शन है, राजे महाराजाओं का जो बेडरूम होता था अपने घर में वो वेस्ट में होता था, या तो प्रॉपर साउथ में होता था या वेस्ट में होता था। वो कभी खुद साउथ वेस्ट में नहीं सोए। साउथ वेस्ट में वो अपने मंत्रियों को रखते थे ताकि जो उनके राइट हैंड और लेफ्ट हैंड है वो अच्छे से काम कर सके, वो अपनी स्किल यूज़ कर सके। घर खरीदना स्पेशली बॉम्बे जैसे शहर में it's very expensive. You buy a three hundred square feet, it's in crores. Okay, so I tell people, क्योंकि मेहनत हर कोई कर रहा है। आज यहाँ पर भी पच्चीस हज़ार एक प्यून की सैलरी है, आपको सस्ते में यहाँ कुछ नहीं मिलता। अच्छा कैलिबर स्टाफ आपको पचास हज़ार सत्तर हज़ार में मिलता है या लाख रुपए में मिलता है मिनिमम। कमा वो भी बंदा रहा है बट वो सेविंग नहीं कर पा रहा, बेचारा किराए के घर में रह रहा है। उनके लिए मैंने एक बहुत अच्छा जो mahavastu से हमने सीखा, आप अपने वेस्ट और वेस्ट साउथ वेस्ट के बीच में एक देवता है, पुष्पदंत देव है। पुष्पदंत देव के वहां पर आप विलेज की पेंटिंग लगा दीजिए। विलेज सीन की एक पेंटिंग आती है, ऑनलाइन आपको मिलेगी अमेजोन पे। जो लोग किराए के घर में रह रहे हैं और जो शिद्दत से मेहनत करते हैं, पैसा जोड़ने की कोशिश करते हैं, मैं एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, दो साल में अपना घर खरीद लोगे।
तो वो पेंटिंग लगाने से क्या क्या बदलेगा, कैसे होगा ये?
सो पेंटिंग लगाने से क्या होता है, मैं अगर घर बैलेंस है, घर का पूरा वास्तु बैलेंस है, घर में कुछ इम्बैलेंस नहीं है, from north to north east to all direction, sixteen direction balance है, और वेस्ट में अगर आपने वो पेंटिंग लगा दी तो विलेज की पेंटिंग का मतलब क्या है? विलेज है स्टेबिलिटी की डायरेक्शन सिंबल, और साउथ वेस्ट से वेस्ट क्या है आपके बीच का डायरेक्शन? स्टेबिलिटी, अर्थ का जोन है। जब आप वहां पर विलेज की पेंटिंग लगाते हो, पुराने टाइम पे क्या होता था ये, क्योंकि वास्तु बहुत पुरानी साइंस है हमारी, पुराने टाइम पे लोगों को स्टेबिलिटी का मीनिंग होता था मेरा गांव,
अच्छा।
उसका सरनेम, उसके पूर्वज,
ओके।
पितृ, वो मेरा सरनेम, वो मेरा गांव। आप वहां जैसे ही वो एक्टिव करते हो, आपका सबकॉन्शियस माइंड अपने आप आपकी स्टेबिलिटी के लिए आपको काम करवाता है।
ओके।
आप लोन लेते हो बैंक से, आप पैसे जोड़ते हो, वो लोन लेके उसको चुकाना कैसे, उसका सिस्टम आप अपने आप बनाना शुरू करते हो। सब चीज़ें अपने आप आपकी लाइफ में ट्यून्ड अप होनी शुरू हो जाती है। मेरे रिसेंट अभी आपको केस स्टडीज़ बताऊंगा। देयर वाज अ गाय, मेरे पुराने रियल एस्टेट के फ्रेंड हैं, बहुत सीनियर है, उनके लॉसेज हो गए थे, अठारह साल से रेंट पे रह रहे थे। ये जहाँ हम बैठे हैं इसके पीछे ही उनका घर था, rented house.
Okay.
So he called me one day and said, यार देख मेरी उम्र हो गई है अभी, बेटा मेरा यंग है, काम कर रहा है, अब थक गए यार, अब रेंटेड हाउस में नहीं रह सकता ये भी, कुछ तो कर, तूने वास्तु सीखा है, मेरा घर हो जाए। Within a year, because his son was putting efforts in a right manner, within a year that boy bought a house
Wow.
in Thane.
<laughs> Lovely.
अब वेस्ट के बाद जो नेक्स्ट डायरेक्शन आती है वो that is called west of north west. West of north west क्या है? हिस्ट्री में इसको कोप भवन बोलते थे। कोप भवन क्या था कि जब आपका मूड खराब होता है, जब आप डिस्टर्ब हो, तो आप अगर वहां जाके पंद्रह बीस मिनट बैठ जाओगे, आधा एक घंटा बैठ जाओगे, तो आपकी जितनी भी बॉडी के इमोशंस है वो सब वहां पे रिलीज हो जाएंगे। राजाओं ने अपने महलों में, हिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, कोप भवन वर्ड था, इसलिए बनाया था because they used to have lot of ranis, you know, हर राजा की दो दो चार चार रानी थी, घर में मूड स्विंग चलते थे, अलग अलग हर किसी की प्रकृति थी, तो घर में रोना धोना अलाउड नहीं था। कोप भवन में जाओ, वहां जाके आपको जो अपना आंसू बहाने, आपके इमोशंस बहाने, वहां बहाओ।
Right.
West of north west में अगर आपके घर में आप वॉशिंग मशीन लगा दोगे तो बेस्ट डायरेक्शन है।
ओके.
क्या काम है? एक तो चर्निंग करती है, प्लस आपकी गंदगी को धो के बहा देती है। उसके बाद आता है नॉर्थ वेस्ट। नॉर्थ वेस्ट क्या है? सपोर्ट सिस्टम है आपकी लाइफ में। ये जो डायरेक्शन है इसमें भी अर्थ एलिमेंट आ जाता है, ये स्पेस में एक अर्थ एलिमेंट का काम करती है। आप लाइफ में कोई भी काम जो कर रहे हो, आपको कहाँ से सपोर्ट मिलती है, वो नॉर्थ वेस्ट से निकलती है।
ओके.
ट्रेडर्स हैं, बड़े ट्रेडर्स हैं जो बैंक के लिमिट्स पे काम करते हैं, बैंक उनका सपोर्ट सिस्टम है। जब आपको लगे कि आपको बैंकिंग सपोर्ट आपकी ख़राब हो रही है, मीन्स आपने नॉर्थ वेस्ट में कुछ ना कुछ रॉन्ग एक्टिविटी ला के रख दी है, या तो लाल रंग कर दिया है, या कुछ ऐसा गलत एक्टिविटी या कुछ सामान ऐसा गलत रख दिया है जो गलत हो रहा है।
ओके.
जो, जो लोग गवर्नमेंट से रिलेटेड काम करते हैं, जो गवर्नमेंट रिलेटेड जॉब्स में हैं, पॉलिटिकल लोग हैं, जब उनको लगता है कि हमारे को सरकार से साथ नहीं मिल रहा है या हमारे को ये बड़े ऑफिसर से साथ नहीं मिल रहा, मतलब नॉर्थ वेस्ट डिस्टर्ब है।
अशोका स्तंभ लगा दो, क्लीन करके बैलेंस करके वहाँ अशोका स्तंभ रख दो। या जिस देश में आप हो, जैसे दुबई वालों को मैं बोलता हूँ, दुबई में लोग हमेशा हिज हाइनेस शेख मोहम्मद की फ़ोटो लगाते हैं अपने ऑफिस में, तो मैं उनको बोलता हूँ वेस्ट या फिर नॉर्थ वेस्ट में लगाओ, क्योंकि गवर्नमेंट को ही कंट्रोल कर रहे हैं तो आपको ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट से सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगा।
अच्छा।
फिर आता है लास्ट डायरेक्शन, सोलहवीं direction, north of north west, which is again a water zone. ये जो डायरेक्शन है इसको बोलते हैं हम अट्रैक्शन की डायरेक्शन है, कि ये अट्रैक्ट करता है। सो, ज़्यादातर न्यूली वेड कपल्स को या जिन हस्बैंड वाइफ में नहीं बनती है, जिनमें कुछ इश्यूज हैं, हम उनके बेडरूम्स वहाँ चूज़ करते हैं, उनके फोटोग्राफ्स वहाँ लगा देते हैं। शॉपकीपर्स के लिए जो दुकानदार है, जिनके जो सामान नहीं बिक रहे, जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट नहीं बिक रहा, उनको उन दुकानों में हम वहाँ रखवा देते हैं। तो ये है सोलर जोन, इनके मीनिंग्स फिक्स हैं। अब जब आप इनमें कोई एक्टिविटी और यूटिलिटी का एक्शन ले आते हो तो वो जब जिस जोन में जाएगी उस जोन से रिलेटेड आपके लाइफ के गुणधर्मों को मिसमैच कर देगी, काम खराब कर देगी।
ओके,
बस वो ठीक करो, उसको तरीके से रखो।
राइट। कलर्स भी फिक्स्ड है।
कलर्स भी फिक्स्ड हैं। तो जैसे नॉर्थ है, वाटर है, वाटर का जोन है, तो वाटर के कलर्स क्या है? ब्लू, ग्रे और आप ब्लैक शेड्स भी ले सकते हो। एयर क्या है? ग्रीन कलर, पेड़ पौधे, ब्राउन कलर। फायर क्या है? फायर में आप एयर को यूज़ कर सकते हो, कलर्स को ग्रीन यूज़ कर सकते हो, फायर के जोन में ग्रीन एंड ब्राउन यूज़ कर सकते हो, रेड पिंक यूज़ कर सकते हो। फिर आता है साउथ वेस्ट, जो अर्थ का एलिमेंट है, साउथ साउथ वेस्ट, पीला colour, beige colour, white colour. West, west I always say keep it white, pure white और बेज। वेस्ट को तो कोई दूसरा कलर कभी यूज़ ही मत कीजिए, वो सबसे बेस्ट है। फिर वापस हम वाटर के जोन्स में आ गए। तो ये साइकिल ऑफ क्रिएशन है। पानी से पेड़ पौधे आए, पेड़ पौधों से लकड़ी मिली, फायर आई, फायर के लिए अर्थ चाहिए, earth means space।
Mental health और स्पेशली वेलनेस को लेकर के और एक मनी को लेकर के, ये दो बड़े हेल्थ और मनी काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम्स में आते हैं, तो उससे रिलेटेड कुछ जनरल रेमेडीज़ हैं जो आप गाइड कर सकें लोगों को?
जी। अब जैसे आप योगेंद्र जी इतने अच्छे स्पीकर हैं, mental health को लेके आप बात करते हैं कि हर चीज़ जो घटित होती है वो हमारे ब्रेन से होती है। अगर हम उसको पॉजिटिव रखें, उससे कोई भी चीज़ जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमें सिग्नल दे रहा है, उन शब्दों को अगर हम सही से यूज़ करें तो लाइफ में वैसे ही सब सही चलता है। बट वो होगा कैसे? आज जब मैं आप सब मोटिवेशनल स्पीकर्स के वीडियोस देखता हूँ, गोपाल दास जी को भी मैं फॉलो करता हूँ, वो इतने अच्छे वो देते हैं स्पीच। अब वो जो उनके सामने जनता बैठी है, आप भी जब स्पीच देते हो आपके सामने जब जनता बैठी है, जब तक वो आपके सामने बैठे हैं तब तक वो एक मोटिवेटेड रहते हैं।
जैसे ही वो अपने एनवायरनमेंट में जाते हैं, वो एनवायरनमेंट उनका मोटिवेशन तोड़ देता है।
राइट।
वो क्या है? वो उस घर का नॉर्थ ईस्ट सबसे पहले है, Mind area.
Okay.
North east अगर आप देखोगे, वास्तु पुरुष मंडल में हम देखते हैं हमारे स्टडी में, वास्तु पुरुष क्या है? एक एक ह्यूमन बॉडी है, उनका सर है जो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है। क्यों बोलते हैं वहाँ टॉयलेट नहीं होनी चाहिए? आपके सिर के ऊपर ड्रेनेज जोन बन गया तो ड्रेन्ड आउट ही रहोगे, कोई इलाज नहीं है उसका। देखो नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट तो स्ट्रिक्टली नो है वास्तु में, उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है। As a vastu consultant, mahavastu consultant, we never give north east के, we always say कि it's better. अगर आपके पास घर छोटा और वही एक घर है तो I will say कि आप सेल कर दो, दूसरे घर में चले जाओ, रेंट पे चले जाओ। या फिर बड़ा घर है, तीन चार बाथरूम है, तो मैं बोलता हूँ नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट तो कमोड निकाल के पैक कर दो। नॉर्थ ईस्ट में रखा हुआ, जैसे वेस्ट साउथ वेस्ट और वेस्ट में रखा हुआ सामान आपके सबकॉन्शियस माइंड को सिग्नल देता है स्टेबिलिटी के लिए, नॉर्थ ईस्ट का जो एरिया है वो आपके कॉन्शियस माइंड को इमीडिएट सिग्नल्स देता है।
ओके।
बहुत सारे मैंने ऐसे लोग देखे जो बोलते हैं यार हेडेक खत्म नहीं होता, सर का दर्द खत्म नहीं होता। नॉर्थ ईस्ट में जाओ, घर में कील ठुके हुए, या तो फ्रेम टंगे हुए, या घड़ी टंगी हुई है, या पॉट्स टंगे हुए बालकनी में, तो खाली ये कील निकाल दो।
अच्छा।
आपका नॉर्थ ईस्ट है ना, जो आपके अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं स्टडी बोलूँगा तो thirty degree to forty forty five degree के बीच में सेंटर ऑफ द प्रॉपर्टी से आता है। जितना नीट एंड क्लीन रखे, मैं तो बोलता हूँ नॉर्मल में नीट एंड क्लीन है भी, जब भी आपको लाइफ में ऐसा लगे कि कुछ सूझबूझ नहीं रहा कि इस चीज़ का रिजल्ट कैसे लूँ, थोड़ा अपने घर में नॉर्थ ईस्ट की चीज़ों को हिला दो, थोड़ा क्लीनिंग कर दो, थोड़ा उसको बैलेंस कर दो, अपने आप फट करके आपको कुछ ना कुछ नया सूझेगा। नॉर्थ ईस्ट को लेकर अभी देखो हमारे यहाँ पर क्या है, बिकॉज बहुत सारे वीडियोस भी आते हैं इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, लोग डर भी गए हैं।
अच्छा।
बिकॉज क्या होता है, वास्तु कंसल्टेंट्स आके बहुत हैवी स्टेटमेंट्स दे देते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट है तो ये तो होके रहेगा, ये तो होगा ही होगा। अब हुआ क्या, आपने वो बेचारे सामने वाले लेमैन के सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड को एक्टिव कर दिया, उसको डरा दिया।
Yes।
So what I say, just relax. जहाँ इतने दिन से कुछ नहीं हुआ, आगे भी नहीं होगा, बट अगर आप समझदारी से काम लेना चाहते हो, एक राइट ट्रीटमेंट चाहते हो, और अगर आपको कोई कंसल्टेंट उसका राइट एडवाइस दे रहा है तो उसको समझ के रिलेट करके यूज़ कीजिए। नॉर्थ ईस्ट से उन चीज़ों को हटा दीजिए, डरने की ज़रूरत नहीं है, डोंट बी स्केर्ड.
तो ये तो रहा mental health के लिए, और मनी का भी बहुत से लोगों का प्रॉब्लम रहता है।
देखो मनी अभी क्या होता है, मनी हमारा डायरेक्शन है साउथ ईस्ट से आता है, बोलते हैं पैसे का जो चर्निंग है पूरा वहीं से शुरू होता है। पैसे का योगेंद्र जी सबसे बड़ा रीज़न अगर मैंने ये देखा है तो आप खुद ही एक रीज़न होते हो जिसकी वजह से चीज़ें सही नहीं होती।
अच्छा।
कुछ ना कुछ आप गलत स्टेप ले रहे हो लाइफ में, तो इसलिए आपके पास पैसा आ नहीं रहा, या आपने किसी को दे दिया है गलत आदमी को तो वो डूब गया है, या कार्मिकली अगर मैं साइकिल बोलूं तो आपके अंदर एक वो आदत है कि आप कभी भी जिसको आपको पेमेंट करनी है आप टाइम पे नहीं करते, आप सामने वाले लोगों को लटकाते हो, तो कार्मिकली आपको भी वो सहना पड़ेगा। बट ये होता क्यों है?
राइट,
वास्तु इम्बैलेंस होने की वजह से। तो जब आपकी फायर डिस्टर्ब हो जाती है south east, south south east और ईस्ट साउथ ईस्ट के बीच के जोन में, जब आप नीला रंग, काला रंग, टॉयलेट, किचन, लोग बोलते हैं वहाँ पे फायर का जोन है, किचन बना दो। लोग किचन तो बना लेते हैं बट गलती से जो ग्रेनाइट यूज़ करते हैं वो काले रंग का यूज़ कर लेते हैं, तो फायर खराब हो गई।
ओके,
तो मैं क्या सजेस्ट करता हूँ कि आप वहाँ पर साउथ ईस्ट में या ईस्ट साउथ ईस्ट में, देखो ईस्ट हमारा है कनेक्टिविटी का जोन, ईस्ट साउथ ईस्ट है चर्निंग का जोन और साउथ ईस्ट है पैसे का जोन। हम नॉर्थ से चले, अपॉर्चुनिटी आई, नॉर्थ ईस्ट में हमने दिमाग लगाया, ईस्ट में हमने अपने कनेक्शन बनाए, ईस्ट साउथ ईस्ट से वो कन्वर्ट हुई आपकी अपॉर्चुनिटी, आपके कनेक्शन कन्वर्ट हुए पैसे में, कहाँ? साउथ ईस्ट में। वो कन्वर्जन जो है ईस्ट साउथ ईस्ट, जो इससे पहले वाला जोन है, वो ईस्ट साउथ ईस्ट में अगर आपके यहाँ पर इम्बैलेंस है, नीला रंग है, काला रंग है, तो वो कन्वर्ट ही नहीं हो पा रहा। लोग बोलते हैं यार इतनी मेहनत करता हूँ कन्वर्ट ही नहीं होती, इतनी मेहनत करता हूँ कन्वर्ट ही नहीं होती। तो कन्वर्ट क्यों नहीं हो रही? क्योंकि ईस्ट और साउथ ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच में काला रंग, नीला रंग, पानी की एक्टिविटीज़ या इम्बैलेंस है, या वो जोन आपके सेंटर से, क्योंकि अपार्टमेंट्स में क्या होता है, हम फुटस्टेप मेथड काउंट करते हैं कि कहाँ ज़्यादा फुटस्टेप्स आ रहे हैं। जब घर टेढ़े मेढ़े होते हैं तो उसको हम सेंटर ऑफ द हाउस लेते हैं, या फिर स्क्वायर या you know rectangular house है तो हम एक एक सेंटर पकड़ लेते हैं, फिर वहाँ से हम देखते हैं सोलह जोन्स की स्ट्रेंथ क्या है। वो स्ट्रेंथ कैसे दिखती है? 360 डिग्री डिवाइडेड बाय 16 किया, 16 जोन आ गए। अब सेंटर से आपकी उस दीवार तक वो जोन की कितनी लंबाई चौड़ाई है, तो वो जोन की अगर स्ट्रेंथ कम है, ईस्ट साउथ ईस्ट अगर कम आ रहा है, तो कन्वर्जन नहीं हो रहा।
अच्छा,
तो उसको कैसे करें? कुछ नहीं, वेरी सिंपल, ग्रीन कलर के प्लांट्स वो जोन में प्लांट्स लगा दीजिए।
उस जोन में लगाइए,
वो जोन में भी आप अपनी वॉशिंग मशीन लगा सकते हैं।
Okay,
Although it has a water activity in it, but वो पानी स्टोर नहीं करती है, फेंकती है, बट चर्निंग करती है। कृष्ण भगवान जी की माता जी उनके लिए लस्सी बनाती है, तो वो लस्सी मटके में लेके देखो मधानी से ऐसे करती है, उसकी पिक्चर मिलती है हमारे को मक्खन बनाते हुए, वो पिक्चर लगा दीजिए।
राइट,
वो छोड़िए, जो मधानी हम जिसको बोलते हैं, जिससे हम लस्सी बनाते हैं, वो लकड़ी की आती है, आप वो रख दीजिए। आपके घर में वो है, आप वो ले जाके ईस्ट साउथ ईस्ट में रख दीजिए। ईस्ट साउथ ईस्ट डायरेक्शन क्या है आपकी? आपके घर के सेंटर से 95 98 डिग्री से स्टार्ट होती है, 100 एंड 110 डिग्री के बीच में आती है, वो 20 डिग्री वो पूरा कवर करती है उधर का। 90 से के बाद में 100 टू 110 के बीच में आप ईस्ट ऑफ साउथ ईस्ट आता है। East of south east direction में अगर किसी का बेडरूम है तो बंदा हमेशा एनजाइटी में रहता है। ये जो तीन जोन है ना नेगेटिव जोन, सोलह में से तीन नेगेटिव है। East south east negative zone में आता है क्योंकि बहुत ज़्यादा चर्निंग भी दे देता है वो। अगर आपका बेडरूम वहाँ होगा तो आप सारा टाइम सोचते रहोगे, एनजाइटी में रहोगे।
अच्छा।
वहाँ से आपको बेड मूव करना है, एनजाइटी ठीक हो जाएगी, कोई टैबलेट्स लेने की ज़रूरत नहीं है।
सो बिजनेसमैन के लिए आप क्या जनरल गाइडेंस दे सकते हैं, स्पेशली जो ऑफिस में आप ज़्यादातर आप बिजनेसमैन को काफ़ी गाइड करते हैं मेरे ख्याल से, सो, उनके लिए कुछ general guidance that you can offer here one और टू।
सी देखिए, पहली बात तो ये है कि आपका प्रोडक्ट क्या है, आप किस चीज़ की सर्विस दे रहे हैं, उससे रिलेट करके हम आपकी ऑफिस की प्रकृति को बैलेंस करते हैं।
अच्छा।
रेस्टोरेंट वाला है, फायर का एक्टिविटी है तो फायर के जोन्स को ठीक रखना पड़ेगा। कंसल्टेंट हो, साउथ वेस्ट कंसल्टेंट के लिए ईस्ट के साथ में। लॉयर है, लॉयर के लिए मेरे को ईस्ट साउथ ईस्ट, क्योंकि उसकी चर्निंग चलती है सारा टाइम। अब आप बोलोगे डॉक्टर, डॉक्टर के लिए बहुत सारे मैंने क्लिनिक्स में वास्तु किया जहाँ पे डॉक्टर्स का ये कहना था कि यार इससे पहले वाले क्लिनिक में जब था, जब यहाँ शिफ्ट किया बहुत जल्दी पेशेंट्स को रिलीफ मिल रहा था, यहाँ पता नहीं आगे क्या हुआ है कि नहीं हो रहा है। तो उस क्लिनिक का north of north east imbalance है, क्योंकि इम्यूनिटी का जोन जो है वो वो है।
अच्छा।
कुछ डॉक्टर के साथ मेरा ऐसा हुआ कि जैसे यार I feel as a doctor why patients are not getting recover जो मेरे पहले हो रहे थे। North of north east balance करो उसका, साउथ वेस्ट बैलेंस करो उसकी स्किल को। साउथ वेस्ट में क्या हो जाएगा, ग्रीन कलर आ गया, अर्थ एलिमेंट है उसमें ग्रीन कलर मतलब आपने एयर डाल दी। साउथ वेस्ट में जब एयर जाती है, पेड़ पौधे जाते हैं, तो उनकी जड़ें उस अर्थ को फाड़ती है, तो अर्थ जो है वो हिलती है।
अच्छा।
तो ग्रीन कलर क्यों नहीं अलाउड करते हैं वहाँ पे एयर का, कि अगर साउथ वेस्ट में ग्रीन कलर है तो आपके relationships में प्रॉब्लम आने वाली है, आपके स्किल्स में प्रॉब्लम आने वाली है।
अच्छा जी।
तो जिन ऑफिसेज में साउथ वेस्ट में ग्रीन कलर की वॉल हो गई है, ज़्यादा ब्राउन कलर हो गया, उनके यहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं रहती, स्टाफ अपनी स्किल अच्छे से यूज़ नहीं करता।
ओके।
देखो माइंड सबके पास है, पढ़ा लिखा हर कोई है, बट वो एनवायरनमेंट काम नहीं करने देता।
इसमें किसी के बिलीफ का कितना रोल होता है रिजल्ट आने में? जैसे अभी एग्जांपल दिया कि कोई समझ नहीं रहा उसको, उसका फेथ नहीं है इस चीज़ में, बिलीफ नहीं है, मे बी हस्बैंड वाइफ है, वाइफ का बिलीफ सिस्टम है इसमें, हस्बैंड का नहीं है, वो उसमें नहीं मान रहा है। और ऐसे में कितना प्रभाव पड़ता है कि जिन लोगों के लिए आप कर रहे हैं वो जस्ट किसी के कहने पे कर दे रहे हैं, उनका खुद का बिलीफ है या नहीं है, how much that plays a role.
देखिए इसमें ऐसा है कि जनरली मैं जब भी करता हूँ तो मेरे हम मेरे ही नहीं mahavastu में हम जब भी इस चीज़ को करते हैं, हम हमेशा we try when we go to somebody's house we tell them कि आप अपने परिवार को साथ में बिठा लीजिए। हस्बैंड वाइफ है तो हस्बैंड वाइफ आ जाए, जॉइंट फैमिली है तो we we are very much comfortable to give everybody this advice कि साथ में लीजिए। बट कई जगहों पर ऐसा होता है कि कोई कंफर्टेबल नहीं है या उसका बिलीफ सिस्टम नहीं है। बट जब घर में वो जो मेंबर्स ने मान के उसको चेंज कर दिया ना, वो बिलीफ सिस्टम उसमें आ जाता है जब वो अपने आप अपनी लाइफ में चेंज देखता है।
ओके।
आदमी को क्या है, हमारे यहाँ पर चमत्कार चाहिए। आप मुझे बताइए, आप एज अ मोटिवेशनल स्पीकर कहीं बात करते हो तो लोगों को क्या लगता है कि बस आज योगेंद्र जी ने ये आइडिया दिया है, मैं अप्लाई कर दूं तो चमत्कार हो जाएगा। बट इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए, वो पॉसिबल नहीं है।
इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए लोगों को। राइट
जो आपको इंस्टेंट रिजल्ट कमिट भी कर रहा है ना, वो आदमी सही नहीं है।
राइट।
इंस्टेंट रिजल्ट किसी भी चीज़ से नहीं आते, टाइम लगता है, सब्र होना बहुत ज़रूरी है।
तो इसमें जैसे बहुत सारी चीज़ों के स्टैंडर्ड्स फिक्स हैं जो आपने बताया, वैसे कोई टाइम स्टैंडर्ड भी है कि आपको कितने समय में रिजल्ट मिलता है एवरेज?
है आपको एक आप आपका सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव होता है, क्योंकि उसने क्या किया हुआ है, सबकॉन्शियस माइंड ने रीस्टोर बहुत कुछ किया हुआ है। सबकॉन्शियस माइंड ही आपके कॉन्शियस माइंड को काम करने के लिए सिग्नल दे रहा है। एक्शन कौन ले रहा है? कॉन्शियस माइंड। सबकॉन्शियस माइंड ने देख के अंदर स्टोर किया हुआ है। एक साठ दिन से नब्बे दिन लगते हैं एक्टिव होने में,
तो ये एक स्टैंडर्ड आप लोग लेके चलते हैं।
लेके चलते हैं। नहीं हुआ फिर हम क्या करते हैं, जैसे mahavastu में हमारे दो या तीन लेयर्स है काम करने के। पहला है बेसिक वास्तु, दूसरा हम लेते हैं वास्तु विद योर एस्ट्रो। जैसे आपकी प्रकृति के साथ करते हैं वैसे आपके एस्ट्रोलॉजी के साथ भी करते हैं। एस्ट्रो क्या है? जैसे सोलह जोन है, तीन नेगेटिव तेरह पॉजिटिव। कुंडली में I am not that great astrologer, but मैं कुंडली यूज करता हूँ वास्तु को ठीक करने के लिए। आपकी कुंडली में जो बारह बॉक्स है उसमें से तीन नेगेटिव है, छठा, आठवां और बारहवां। आप कोई भी कुंडली देखोगे तो आपकी कुंडली में बारह बॉक्स है और उसके अंदर आप नंबर देखते हो जो रोमन नंबर्स लिखे होते हैं या नंबर्स आपको टेढ़े मेढ़े दिखाई देते हैं, शफल नंबर दिखाई देते हैं। वो शफल नंबर्स क्या है? वो आपकी राशि है, ज़ोडिएक साइंस है और नौ प्लैनेट है। जैसे सोलह जोन्स के मीनिंग फिक्स है, वैसे इन तीनों चीज़ों के मीनिंग फिक्स है। बारह बॉक्सों के मीनिंग फिक्स है, ज़ोडिएक साइंस के मीनिंग फिक्स है, नौ प्लैनेट के मीनिंग फिक्स है। कोई प्लैनेट बुरा नहीं है, शनि बुरा है, राहु बुरा, कोई प्लैनेट, सब प्लैनेट्स इतने वंडरफुल रिजल्ट्स देते हैं ना आपको कि आप सोच नहीं सकते। आपको यूज़ करने आने चाहिए।
राइट।
वेस्ट में आपको मैंने स्टेबिलिटी के लिए विलेज की पेंटिंग बोली, आपने बोला उसका सिंबल क्या है, वो शनि का सिंबल भी वही है,
ओके।
सैटर्न है वो आपके लिए स्टेबिलिटी के लिए। तो जो आप नंबर्स देख रहे हो ना अंदर, शफल नंबर्स, वो शफल नंबर्स आपके ये घर की सोलह दिशाएं हैं, वो ज़ोडिएक साइंस।
ओके।
तो जैसे मान लीजिए आपके फर्स्ट बॉक्स में, या चलो मैं अपनी बात करता हूँ, मेरे फर्स्ट बॉक्स में कुंडली में मिथुन राशि, जेमिनाई जिसको हम बोलते हैं, तीन नंबर ऐसे रोमन लेटर्स में आपको तीन नंबर जैसे दिखाई देते हैं, तीन डंडी है। तो फर्स्ट बॉक्स क्या है आपकी कुंडली का? आपकी विजन और आपकी मैनिफेस्टेशन। आज कोई भी पंडित जी के पास जाते हो तो बोलते हैं आपका पहला बॉक्स ये बताता है कि एज अ पर्सन आप कैसे हो, आपकी मन धारणा क्या है, आपका मन के अंदर क्या है, आपकी पर्सनालिटी क्या है। सो विजन और मैनिफेस्टेशन जो आपका फर्स्ट बॉक्स है वो घटित कैसे होगी? मेरे लिए होगी अगर मेरा bedroom north of north west में होगा तो मैं उसको सही कर लूंगा।
ओके।
अगर वहां पे दस नंबर बैठा है, टेन नंबर जो हम क्रॉस देखते हैं एक्स, मतलब साउथ और साउथ ऑफ साउथ ईस्ट। तो अगर जिस आदमी के टेंथ में कैप्रिकॉन की राशि बैठी हुई है, एक्वेरियस राशि बैठी हुई है, तो उसके हिसाब से हमको उसके जोन्स देखने हैं। दस नंबर वाले के साउथ सबसे बेस्ट है।
ओके।
अगर सात नंबर राशि और आठ नंबर राशि जो है आपकी, वो आठवें बॉक्स में या बारहवें बॉक्स में बैठी है और आपने अपना केबिन बना लिया साउथ वेस्ट में, तो आप हो गए बर्बाद, क्योंकि वो जोन मैच नहीं हुआ आपकी कुंडली के साथ भी।
ओके।
टेंथ बॉक्स हमारी ग्रोथ का होता है। किसी भी आदमी के लिए उसकी कुंडली में उसका टेंथ बॉक्स उसकी ग्रोथ का है।
ओके।
ग्रोथ के बॉक्स में अगर एरीज राशि बैठी हुई है, एरीज राशि क्या है? ईस्ट डायरेक्शन। आप बस उस आदमी को ईस्ट डायरेक्शन में बिठा दीजिए या उसका कुछ सामान, इंपॉर्टेंट सामान या उसका सोने की डायरेक्शन ईस्ट में कर दीजिए। दसवें बॉक्स में सुला के आदमी को मैंने ऐसे वंडरफुल रिजल्ट्स दिए हैं ना,
अच्छा,
क्योंकि ग्रोथ का बॉक्स है, आदमी अपने आप ग्रोथ की तरफ भागता है।
इतना ये डीप स्टडीज़ हैं इस पे, सो इसके बारे में जो मिथ चलते हैं बाहर, क्या मिथ आप सबसे ज़्यादा देखते हैं and how you can educate them on that myth?
See myths में मैं ये बोलना चाहूँगा कि देखिए, आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट देख के या कोई भी यूट्यूब या किसी की भी आप you know Instagram पे रील्स देख के आप अपने घर में उस प्रोडक्ट को ले जाके प्लीज़ मत टांगिए। नंबर वन,
राइट, एक प्रोफेशनल हेल्प ज़रूरी है।
एक प्रोफेशनल हेल्प बहुत ज़रूरी है। अब होता क्या है, आपने पिरामिड की ऐड देखी, आपने you know यंत्रों की ऐड देखी, आपने कुछ तंत्र देखे, उठा के लगा लिए। क्या वो आपके लिए बेनिफिशियल है? क्या आपने उसको राइट डायरेक्शन में अपनी प्रकृति और अपनी कुंडली के हिसाब से लगाया है? अब मैंने विलेज पेंटिंग बोल दी, उठा के आपने विलेज पेंटिंग लगा दी अपने आठवें बॉक्स की राशि में या बारहवें बॉक्स की राशि में, तो हुआ क्या, जो घर था वो भी बिक जाएगा।
<laughs>
स्टेबिलिटी चाहिए बट चीज़ें चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दिमाग से यूज़ करना।
तो यानी कि प्रॉपर प्रोफेशनल हेल्प लेनी ज़रूरी है। जस्ट बिट्स एंड पीसेस पे आप कोई कंप्लीट एडवाइस ना लें। You can take it as a guidance, but उस पर एक्शन लेने के लिए थोड़ा और डीपर जाएं उस पर।
yes, बहुत ज़रूरी है। अब ईस्ट साउथ ईस्ट का बेडरूम का मैंने आपको बताया कि एंजाइटी का बेडरूम है। कुछ कपल्स के साथ मेरा ऐसा हुआ है कि यार भाई बेडरूम में जाते हैं तो लड़ाई होती है, लिविंग रूम में नहीं होती।
अच्छा, ऐसा भी है। <laughs>
तो भाई साहब बेडरूम ईस्ट साउथ ईस्ट में है।
राइट।
बोलो भाई साहब जैसे ही बेडरूम में जाते हैं तो कोई ना कोई ऐसा टॉपिक छिड़ता है जिससे मतलब कलह हो जाता है।
<laughs>
क्या करें भाई साहब, आपका बेडरूम ईस्ट साउथ ईस्ट में है, उसको चेंज करो। बेड की डायरेक्शन भी चेंज हो जाती है कभी कभी उसी बेडरूम में, तो आप पॉजिटिव जोन या तो ईस्ट में चले जाते हो या साउथ ईस्ट में चले जाते हो। ईस्ट साउथ ईस्ट से आपकी बॉडी निकल जाती है। कुछ घरों में मैंने ऐसे देखा है कि बेड जो है ना वो डिवाइड करता है उस लाइन को, तो एक पार्टनर तो फाइन जोन में सो रहा है, एक खराब में सो रहा है। अब जो खराब में सो रहा है उसकी वजह से दूसरे को भी इफेक्ट होता है, क्योंकि जो उसका माइंडसेट है वो पार्टनर को भी इफेक्ट दे रहा है,
जुड़ी है लाइफ दोनों की।
दोनों की लाइफ जुड़ी हुई है। तो इसलिए मिथ से दूर रहो, घर का बैलेंस करो। घर के बैलेंस के लिए क्विक आपको लाइन देता हूँ, पांचों एलिमेंट्स को कैसे बैलेंस कर सकते हो।
हाँ जी।
नॉर्थ में पीला रंग लाल रंग बिल्कुल यूज़ मत करो। जितना नॉर्थ से लेके नॉर्थ ईस्ट के बीच में पीला लाल रंग आप दूर रखोगे, मंदिर में लोग दिया चौबीस घंटे का लगा लेते हैं, वो नहीं लगाना है। नॉर्थ ईस्ट में छोटा दिया लगाइए दस मिनट का। नॉर्थ ईस्ट में मंदिर में लाल कपड़े बिल्कुल मत बिछाओ, हरा नीला ज़्यादा यूज़ करो। लाल रंग और ट्रायंगल शेप की चीज़ें नॉर्थ के पानी के डायरेक्शंस में बिल्कुल नहीं लगाइएगा। ईस्ट एयर का जोन है एक्टिविटी का, वहाँ पर पीला रंग और लाल रंग बिल्कुल यूज़ मत कीजिए। जितना ग्रीन ज़्यादा यूज़ करेंगे, ब्राउन यूज़ करेंगे, वो ज़्यादा बेटर है। South east, east south east, south east, south fire के जोन है, नीला रंग काला रंग बिल्कुल यूज़ नहीं कीजिए। वो जोन में पानी की एक्टिविटीज़ को कम कीजिए। अगर वहाँ पर वाटर टैंक या फिर पानी की कोई एक्टिविटीज़ है, वहाँ हरा रंग या पीला रंग यूज़ कर लीजिए किसी भी माध्यम से। जोन बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है सेंटर से, साउथ और साउथ ईस्ट का, तो पीला रंग यूज़ कीजिए। सेंटर से कम है तो हरा रंग यूज़ कीजिए। साउथ वेस्ट में हरा रंग ब्राउन कलर मत यूज़ कीजिए। वाइट जितना यूज़ कर सके वो ज़्यादा बेटर है। वेस्टर्न डायरेक्शन में from west south west to west of north west और नॉर्थ वेस्ट वाइट ही यूज़ कीजिए, अवॉइड कीजिए एनी अदर कलर्स, बेस्ट है। वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट, जिनके बच्चों को पढ़ाई में प्रॉब्लम है, वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट में आप उनकी किताबें, उनका स्टडी टेबल लगा दीजिए। West of north west centre से जो हमारी डायरेक्शन आ रही है उसको अवॉइड कीजिए कि वहाँ पर कोई एक्टिविटी घर में हो, किसी भी तरीके की कोई पॉजिटिव एक्टिविटी आप वहाँ रखें, अपनी फोटोग्राफ्स। आपको और एक बात बताता हूँ योगेंद्र जी, सब चीज़ें सही होंगी, कभी कभी बहुत सारी चीज़ जगहों पे सही चीज़ें निकल आती है सब कि चलो अलाइंड है, तो कलर्स ख़राब होते हैं, या फिर आपकी फ़ोटो नेगेटिव जोन में लगी हुई है खुद की, आपकी पिक्चर्स आप नेगेटिव जोन्स में से निकालिए, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में से, साउथ साउथ वेस्ट में से, ईस्ट साउथ ईस्ट से आपकी पिक्चर्स को निकाल दीजिए, पॉजिटिव जोन में लगाइए। साउथ साउथ वेस्ट ड्रेनेज का जोन है, वहाँ पर एक पीले रंग का वाज रखिए जिसका मुंह ऊपर से कम हो और नीचे आकार बड़ा हो, वो आपकी ड्रेनेज को कंट्रोल करेगा। ईस्ट साउथ ईस्ट में वॉशिंग मशीन बताया आपको मैंने, वो मधानी बताया। वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में मैंने आपको वॉशिंग मशीन बताई। तो ये सब बहुत ही मिनिमम एक घर से ही ऑपरेट किए जाने वाली चीज़ें हैं जिनको आप ऑपरेट स्टैंडर्ड है, आप कर सकते हो, खुद भी कर सकते हो, स्टैंडर्ड है।
ये स्टैंडर्ड हैं जो कर सकते हैं। मत ओके, ये स्टैंडर्ड है। राइट, लवली। और now before we move to the rapid fire, जो एक लास्ट एक मिथ कई लोगों में रहता है कि मैं बस ये कर दूंगा और बैठ भी जाऊंगा तो भी सब हो जाएगा, सो आपका इस पे क्या टेक है कि भले ही ये सब कर दें, एक्शन तो लेना ज़रूरी रहेगा?
देखिए, ये जोन्स में आपको डाल क्यों रहे हैं, नेगेटिव जोन से क्यों बाहर निकाल रहे हैं, चाहे कुंडली वाइज हो चाहे आपके वास्तु वाइज हो, एक ही रीज़न है कि आपकी बुद्धि, आपकी जो कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड है वो ढंग से रिलेट हो जाए। जब वो ढंग से रिलेट होगा तो ऑटोमेटिकली आप एक एक्शन में आओगे।
राइट,
आप एक्शन नहीं लोगे तो मैं चमत्कार नहीं करने वाला। मेरा सबसे पहला word to my client when I enter their house, after greeting him I say one thing कि बॉस मेरे यहाँ आने से चमत्कार नहीं होगा, चमत्कार तो तुम ही करोगे।
राइट,
तुम्हें मैं सही जोन में बिठाने की कोशिश करूंगा वास्तु के हिसाब से, जो नॉलेज मैंने सीखी आप उससे right decisions, right practical knowledge की तरफ जाओगे।
लवली। सो बहुत ही अमेजिंग इंसाइट्स आपने दिए, काफ़ी सारे नए इंसाइट्स दिए। और, uh, now we will move to the rapid fire.
Yes, yes, yes.
Ready Jaspreet ji? चलिए। सो, घर में मेंटल वेलनेस बढ़ाने के लिए आपका फेवरेट वास्तु टिप क्या है?
नॉर्थ ईस्ट को क्लीन रखिए। नॉर्थ ईस्ट में कोई भी क्लटर, मिट्टी या किसी भी तरीके के नेल्स नहीं होने चाहिए, लाल रंग नहीं होना चाहिए।
आपका मॉर्निंग रूटीन कैसा होता है वास्तु के हिसाब से?
सुबह उठ के ऊपर वाले से एक प्रार्थना करो कि आपका जो भी कर्म कर रहे हो, जो कर्म, जो धर्म कर रहे हो, कि हे भगवान आज मेरे से वो मेरा कर्म अच्छे से करवाना, जहाँ मैं जाऊँ या जो मैं बनाता हूँ, जो मेरी प्रोडक्शन है, जो भी करता हूँ, वो ऐसा करवाना कि इससे किसी दूसरे को बेनिफिट हो।
रिलैक्सेशन के लिए आपका पसंदीदा वास्तु डायरेक्शन क्या है और क्यों?
रिलैक्सेशन के लिए देखिए सबसे बेस्ट डायरेक्शन है साउथ। साउथ क्या है? साउथ आपको फेम देता है और रिलैक्स रखता है। फेम किसको मिलता है? जो आदमी रिलैक्स रहता है।
मेंटल फोकस और कंसंट्रेशन के लिए क्विक वास्तु सजेशन।
कंसंट्रेशन के लिए जैसा मैंने आपको बताया कि north east is very important, उसके साथ साथ साउथ वेस्ट भी है क्योंकि वो आपके स्किल का जोन है।
अगर किसी के घर में पहले किसी ने सुसाइड किया हो या नेगेटिव एनर्जी का एहसास हो तो उन्हें तुरंत क्या करना चाहिए वास्तु के हिसाब से?
देखिए, हो सकता है सुसाइडल टेंडेंसी ज़्यादातर ये वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में अगर बेडरूम होते हैं ना तो हमने वहाँ देखी है, क्योंकि वो ड्रग से भी रिलेट करते हैं हम, या ईस्ट साउथ ईस्ट या साउथ साउथ वेस्ट। तो पहले तो आप ये चेक कीजिए कि आपका बेडरूम पोजीशन या स्लीपिंग पोजीशन इन तीन जोन्स में तो नहीं आ रही, आप अपने आप को वहाँ से मूव कर लीजिए।
बाकी हाँ, किसी ने कर लिया है और आप उस घर में मूव हुए हो तो आप अपने घर में अपने पंडित जी को बुला के अच्छी से एक वास्तु पूजा करवाइए, शांति पूजा करवाइए और राइट जोन में सोइए।
अच्छा, ये फनी है थोड़ा सा, जिस घर में सास बहू के झगड़े बहुत होते हैं वहाँ पे शांति बनाए रखने के लिए
साउथ वेस्ट में वॉशिंग मशीन पक्का होगी।
रेमेडी क्या है, क्या कर सकते हैं शांति रखने के लिए?
पूरे परिवार की, मैं तो बोलता हूँ देखो परिवार की एक जॉइंट फैमिली की, अगर जॉइंट फैमिली में रह रहे हो, नहीं तो हस्बैंड वाइफ की, नहीं तो सास बहू नहीं बन रही है तो सास बहू जिसकी नहीं बन रही, उन दोनों की फोटो साउथ वेस्ट में लगा दीजिए और नॉर्थ वेस्ट में। नॉर्थ वेस्ट सपोर्ट सिस्टम है, एक दूसरे को सपोर्ट करना स्टार्ट करते हैं। साउथ वेस्ट रिलेशनशिप है तो आप relationships को ठीक करना स्टार्ट करते
सबसे चैलेंजिंग वास्तु करेक्शन जो आपने किया हो कौन सा था?
हैं। एक फैक्ट्री मैंने अभी रिसेंटली की है पूना से थोड़ा आगे, I don't want to take the name, it's a very big huge factory, more than a fifty acre. So वो मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था, बट उसके रिजल्ट्स मेरे लिए बहुत अच्छे थे।
अ, किसी सेलिब्रिटी के घर को मेंटल, मेंटल वेलबींग के लिए रीडिज़ाइन करने का मौका मिले तो कौन होंगे?
सेलिब्रिटी में मैं, अगर आप मेरे से ऐसे पूछोगे तो मैं करण जौहर से करना चाहूँगा।
अच्छा।
<laughs> I want to do vastu with him because he is a very nice guy, very polite also, but somewhere I feel somewhere anxiety है।
एंजाइटी तो ही recently said as well in Koffee with Karan that is going through anxiety and panic attack.
I, I, I want to see his house and see where what thing is going wrong. That is my wish.
So restaurant के बिजनेस के अंदर किस तरीके से वास्तु रिलेटेड चेंजेस किए जा सकते हैं?
तो जैसे ही रेस्टोरेंट का नाम आता है ना तो I feel as a proud moment also and एक अच्छा भी लगता है। रेस्टोरेंट्स में मैंने काफ़ी काम किया है, जिसमें बॉम्बे में आपको अगर मालूम होगा तो बैस्टियन करके एक रेस्टोरेंट है विच इज़ इन वर्ली। अभी वो कोहिनूर मिल्स में फोर्टी एट फ्लोर पे है और बांद्रा में भी उनका है। So Bastian Kohinoor is designed by me. Now it's coming in various places. Bangalore में we are designing forty thousand square feet Bastian. So Bastian design किया है। अगर आप बैस्टियन में जाओगे तो आपको एक एहसास होगा, एक फील फैक्टर वहाँ के स्टाफ के साथ, उनके ओनर के साथ कि उन्होंने क्या ध्यान रखा है अपने यहाँ आने वाले हर बंदे का। क्या होता है रेस्टोरेंट में आपकी फायर एज अ एक्टिविटी है, plus skill of making food.
Right,
आप शेफ़ तो ले आते हो बहुत अच्छा, भैया मैं ये शेफ़ लेके आया हूँ फलानी जगह से, बट वो एनवायरनमेंट में अगर वो किचन गलत जगह पे चला गया तो वो शेफ़ की स्किल भी काम नहीं कर पाएगी।
राइट।
फायर अगर रॉन्ग जगह पे चली गई तो प्रॉब्लम आ जाएगी। Mirrors they use, they lot of architects and designers they use lot of mirrors. So वो मुझे बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि मिरर्स राइट जगह पे आ रहे हैं कि नहीं, कलर्स राइट जगह पे आ रहे हैं कि नहीं। So all these we keep in mind.
तो रेस्टोरेंट में बहुत सारे चैलेंजेस हैं उनके इंटीरियर को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि वो उनके जो आर्किटेक्ट्स हैं they also have their vision to you know design and give them a fun look. उसके साथ मेरा साथ में वास्तु को अलाइन करना, तो best example you will see Bastion, then we have one B H K in Bombay, new के सेरा सेरा। सो ऐसे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं जिनको मैंने डिज़ाइन किया है and they are doing pretty good.
रिश्ते में बार बार प्रॉब्लम्स आ रहे हो या फिर सही पार्टनर का चुनाव नहीं हो पा रहा हो, तो ऐसी सिचुएशन में
Again south west is very important relationship के लिए, चाहे वो आपकी वाइफ के साथ है या फैमिली मेम्बर्स के साथ है या ऑफिस में स्टाफ के साथ है।
so finally before moving, any last lesson that you want to give to our audience?
एक ही चीज़ है कि सब मिथ्स में से बाहर आ जाइए, अपने माइंड को खोलिए, अपनी लाइफ में जैसे आप मोबाइल्स को लेके अपग्रेड करते हो, क्योंकि आजकल मोबाइल नया आता है, आदमी को अपग्रेड करना है, लैपटॉप नया अपग्रेड करना है, कपड़े अपग्रेड करने हैं, ये वास्तु और एस्ट्रोलॉजी को लेके भी ना अभी अपग्रेड हो जाइए, पुरानी मिथ्स में से बाहर आ जाइए, क्योंकि कुछ लॉजिक्स ऐसे हैं जिनको समझना बहुत ज़रूरी है। बिना समझे अगर आप जितना मर्जी अप्लाई करते रहिए कुछ नहीं होने वाला। अपनी बुद्धि को खोलिए, समझिए। आपको आज मैं बताता हूँ, दिल्ली में हमारा इंस्टीट्यूट है mahavastu.
Okay,
mahavastu का एक योगदान सेशन होता है, आप एनरोल कर सकते हैं महावास्तु डॉट कॉम में जाके।
अच्छा,
जो लोग फीस नहीं पे कर सकते वो महावास्तु डॉट कॉम की साइट पे जाके एनरोल कीजिए। मेरे जैसे आपको बहुत सारे आचार्यज मिलेंगे वहाँ पर, एक्सपर्ट्स मिलेंगे जिनके पास आपकी फाइल्स पहुँच जाती हैं और आपको महावास्तु के इंस्टीट्यूट में बुलाया जाता है। बट कंपलसरी है, मैंडेटरी है, आपके घर का प्लान और आपके घर की लोकेशन उनको भेजना। So from Google Earth they take your directions and grid your plan in 16 zones before you go there.
okay.
आपके वहाँ जाने से पहले आपका प्लान रेडी रहता है, आप जाइए वहाँ कंसल्टेशन लीजिए, बिल्कुल मुफ्त है। आपको राइट तरीके से वास्तु समझाया जाएगा। महावास्तु की वेबसाइट पे जाके आप योगदान के लिए अप्लाई कीजिए, आपको योगदान के बहुत सारे मतलब परफेक्ट तरीके से योगदान मिलेंगे।